अब चाहते हैं ऐसे विडियो एड तक देखते रहे असलायुल लेखम अच्छान हागर षाद है अजिसेँ हम कुछ रहे खालों के लेखक्रण कोई भी कोई आपने वहां पर कोई भी स्पेशल जो रिंग टोर है उसके लिए स्लेक्ट नहीं की तो आपको पता नहीं चलता कि यह किसकी कॉल दिल दूस्तों इस एप्लिकेशन की मदद से आप यह सुन सकते हैं किस ने आपके मुबाइल फोन पे कॉल की है आपका फोन उसका नाम बता दे दिल नहीं है काल अपने अनौशर प्रो जिल वहां पर यहां पर टाइप करते हैं तो यह आपने यहां पर आपके बात करें तो तक रिंग एक जादा लोगों ने डाउन लोट किया हुआ है और तकरिबन फॉर पॉयट फोर इसकी जो रेटिंग है जो कि बहुत ही जबरतसत है मैं इसको पहले डाउलोड किया हुआ है आपके पास यहाँ पर इंस्टाल को आपशन होगा आप यहाँ से इंस्टाल कर लीजिये तो चली है इस अप्लिक glucid को आपन करते हैं और यहाँ पर जो system की speech है, उसको test करते हैं. दोस्तों हमें यहाँ पर आवाज बिल्कु ठीक आ रही है, लेकिन आवाज सोड़ी सी slow है, उसको हम बाद में जाकी ज्यादा कर लेते हैं. तोसलिए हम यहाँ पर yes पर click करते हैं, कि हमें आवाज आ रही हैं. उसके बाद हम यहाँ पर call पर click कर लेते हैं. दोस्तों call settings में आने के बाद आपको यहाँ पर दो option मिल जाते हैं. Speak name और unknown numbers, हम इन दोनों को ही on training देते हैं. और यहाँ पर जापर लिखा है तीन, कितनी बार आपका नाम बोल के यह mobile phone बताए, तो हम यहाँ पर कर देते हैं, साथ. उसके बाद वापर चलते हैं, और इसके बाद हम यहाँ पर audio पर click कर लेते हैं. दोस्तों, यहाँ पर आप अपनी मर्जी से adjust कर सकते हैं, कि जो आवाज बोलने की speed है, वो कितनी होनी चाहिए, और जो call आती है, उसकी आवाज की speed कितनी होनी चाहिए. तो मैं उन दोनों को यहाँ पर ही रहने देता हूँ, और यहाँ पर जो set volume है, इसको full कर देता हूँ. उसके बाद हम यहाँ पर वापश चलते हैं, एक दफ़ा टेस्ट कर लेते हैं, और के वेरी गूड, चलिए हम वापश चलते हैं, वापश जाने के बाद हम SMS पे क्लिक करते हैं, दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके SMS भी आपका मुबायर फून पढ़के सनाए, तो आप यहाँ पर settings कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं चाहता, मैं just call के लिए करना चाहता हूँ, इसके लिए इसको off कर देता हूँ, क्योंकि कई दफ़ा कोई भी message send कर सकता है, तो जाहरी से बात है, message जो उर्टू में हो, और यह English में आपको पढ़के सनाएगा, तो यहाँ पे आपको थोड़ सी problem ना हो जाए, इसलिए मैं इसको off ही कर देता हूँ, ओके तो इसके बाद यहाँ पर WhatsApp का option है, अगर आप WhatsApp के message सुनना चाहते हैं, English में तो आप सुन सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ इसको offering देता हूँ, ओके तो यह थी कुछ setting जो कि हमने कर ली है, चलिए मैं इसको यहाँ से off करता हूँ, और अब अपने mobile phone दूसरे से इस पर call करता हूँ, और देखता हूँ कि यह मेरा नाम यहाँ पर बोले गए यहाँ नहीं है। ओके तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, जैसे मुझे call आई है, मेरे mobile phone ने मुझे बोल के बता दिया है कि कौन आपको call कर रहा है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बावता दूँ कि जो mobile phone में number save है, यह वही आपको बोल के बताएगी। मतलब जो आपकी context list में है, यह वही बोल के बताएगी। और जो unknown number होते है, मतलब बाहर जाते है, private number होते है, यह जाहिर सी बात है, private number तो बता देगी, लेकिन वहाँ पे नाम show नहीं होता। दूसरों, यह बहुत ही कमाल के application है, आपका mobile phone कहीं ऐसी जगा पड़ा हो है, जहाँ पे आपडेक्स नहीं सकती है, लेकिन जैसे आप वो नाम सुनते है, तो आपको फॉरण पता चल जाता है, किस बंदे की call receive करनी है। तो फ्रेंड्स मुझे उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, दूसरों, आपको ये वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर अगर ये तक आपने Facebook का पेज लाइक नहीं किया वा, तो लिंक आपको मिल ज झाल